DRV NEWS पर आप सभी का स्वागत है। मैं हूं राहुल पांडे। एक मई से 18 साल के ऊपर के सभी लोगों को वैक्सीन लगाई जाएगी। इस बात का आदेश जो है केंद्र सरकार ने बीते कुछ दिनों पहले ही जारी कर दिया। 18 साल के ऊपर के वैक्सीन लगाने की घोषणा के बाद महाराष्ट्र सरकार ने मुफ्त में लोगों को टीका लगाने का फैसला किया, लेकिन मुफ्त टीकाकरण को लेकर महाराष्ट्र की सियासत गर्म हो चुकी है। इसे लेकर महाविकास अघाड़ी की सरकार में एकमत नहीं है। श्रेयवाद की लड़ाई जो है अब महाराष्ट्र में देखी जाने लगी है। केंद्र सरकार ने 1 मई से 18 साल से अधिक उम्र के सभी लोगों को कोरोना वैक्सीन लगाने की अनुमति दी है, जिसको लेकर कई राज्यों ने अपने नागरिकों को मुफ्त में वैक्सीन उपलब्ध कराने की घोषणा की है। महाराष्ट्र में मुफ्त वैक्सीन को लेकर महाविकास अघाड़ी में शामिल दल आपस में भिड़ गए हैं। श्रेय लेने के मामले में कोई किसी से पीछे नहीं है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता एवं अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री नवाब मलिक ने रविवार को मुफ्त टीकाकरण की घोषणा की थी। उसके बाद मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बेटे एवं पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे ने भी ट्वीट कर इसकी जानकारी दी। इस पर कांग्रेस के नेता एवं राजस्व मंत्री बाला साहेब थोरात ने कड़ी नाराजगी जताई है। महाराष्ट्र के लोगों को कोरोना से बचाने के लिए सरकार ने मुफ्त टीकाकरण का मेगा प्लान तैयार किया है। सूत्रों के मुताबिक राज्य सरकार टीकाकरण पर लगभग साढ़े पाँच हजार करोड़ रुपए खर्च करेगी। ठाकरे सरकार प्रत्येक व्यक्ति को मुफ्त टीके उपलब्ध कराने की योजना बना रही है। इसके लिए प्रति माह महीना दो करोड़ टीके खरीदने की योजना है। ठाकरे सरकार ने अगस्त महीने के अंत तक राज्य में 18 वर्ष से अधिक उम्र के सभी लोगों को टीका लगाने का लक्ष्य रखा है। इसके लिए राज्य सरकार ने पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से हर महीने डेढ़ करोड़ कोविशील्ड वैक्सीन की मांग की है। वहीं हैदराबाद की भारत बायोटेक से प्रति महीने एक करोड़ कोवैक्सीन की मांग की गई है। हालांकि भारत बायोटेक ने 50 से 60 लाख टीके उपलब्ध कराने का वादा किया है। टीके की कमी की समस्या से निपटने के लिए ठाकरे सरकार अंतर्राष्ट्रीय बाजार से भी करीब 50 से 60 लाख टीके की खरीदी करेगी। वहीं मुफ्त टीकाकरण को लेकर कांग्रेस नेता बाला साहेब थोरात ने कहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने स्पष्ट रूप से कहा है कि सभी नागरिकों को मुफ्त वैक्सीन मिलनी चाहिए। कांग्रेस की भूमिका महाराष्ट्र में साफ है, सभी को मुफ्त में वैक्सीन मिलनी चाहिए। हालांकि व्यक्तिगत और पार्टी को श्रेय के लिए कुछ लोग निर्णय की घोषणा कर रहे हैं, इससे पहले कि मुख्यमंत्री घोषणा करे, यह बिल्कुल सही नहीं है। वहीं कैबिनेट मंत्री नवाब मलिक ने कहा कि कैबिनेट में इस बात की चर्चा हुई थी कि 45 साल तक के लोगों को मुफ्त वैक्सीन दी जाएगी। हम वैश्विक निविदा जारी करेंगे। वहीं विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस ने कहा कि मुंबई सहित पूरे महाराष्ट्र में कोरोना तेजी से फैल रहा है, लेकिन राज्य सरकार केवल केंद्र पर आरोप लगाने में व्यस्त है। दूसरी तरफ विधान परिषद में विपक्ष के नेता प्रवीण दरेकर ने कहा कि कोरोना से निपटने में महाविकास अघाड़ी की सरकार कमजोर साबित हो रही है। DRV NEWS के लिए राहुल पांडे की रिपोर्ट।